हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं rope Brake Dynamometer के बारे में। तो ये क्या है और किस तरह से इसको यूज़ करते हैं उसके बारे में आज समझेंगे। तो सबसे पहले एक वर्ड समझो क्या है, रोप मतलब रस्सी और ब्रेक लगानी हो तो रस्सी से ब्रेक लगा के हमने एक डायनामोमीटर तैयार किया है। तो डायनामोमीटर क्या है, किस तरह से है, देखते हैं। देखिए, हम इंजन की बात करें तो इंजन में जब क्रैंक शाफ्ट हमारी घूमती है तो हमारे पास शाफ्ट में पावर है। अब लेकिन पावर है कितनी, ठीक है, हमें हमें भी तो पता ना ना कि हम कहते हैं ना बी एच पी, इतने बी एच पी की हमारे पास पावर आ रही है, इसमें इतनी हॉर्स पावर है, इतनी पावर है। तो ये पावर कौन मेजर करे, कैसे पता चले कि पावर कितनी है इसमें? तो वो डायनामोमीटर की हेल्प से हम पता कर सकते हैं। डायनामोमीटर की हेल्प से पता कर सकते हैं कि इस शाफ्ट के अंदर पावर कितनी है। कोई भी शाफ्ट हो, जो रोटेटिंग शाफ्ट है ना, उसकी पावर हमें पता करनी है तो डायनामोमीटर की हेल्प से हम कर सकते हैं। हमारे पास इंजन रन कर रहा है, इसी तरह हमारे पास ये भी इंजन रन कर रहा है, तो हमारे पास इसकी पावर पता करना डायनामोमीटर का काम बन जाता है। अब देखिए, हमारे पास एक एग्जांपल देता हूँ कि किसी चीज़ की पावर पता करनी हो कि किसी में कितनी ताकत है, तो हम जैसे करते हैं ना, जैसे लड़ाई करने वक्त ये बंदा बोलता है सामने वाला का, आजा तेरी ताकत देख लेता हूँ, यही बोलते हैं ना हम कि आजा तेरी ताकत भी आजमा लेते हैं, आजा तू आजा तेरा देख लेते हैं कितनी तेरी में ताकत है। तो देखना मतलब उसको रोक, अगर बंदा सामने से आ रहा है, आप उसके साथ लड़ाई कर रहे हो तो आप उसके ऑपोजिट फोर्स लगा रहे हो, उसको रोकने की कोशिश कर रहे हो। अगर वो ज़्यादा उसकी पावर हुई तो वो आपके ऊपर चढ़ जाएगा, अगर आप में पावर हुई तो आप उसको रोक लोगे। यही कंसेप्ट होता है ना, सिंपल सा, कि इधर से फोर्स जो आ रही है वो इक्वल टू इधर से फोर्स। तो अब ये रोटेट कर रही है शाफ्ट, अगर इस शाफ्ट को मैं रोक दूं पकड़ के, मैं पकड़ के ऐसे रोक दूं, तो मेरे में ताकत अगर होगी उसको रोकने की तो मैं इसको रोक लूंगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो मैं मुझे पता लगेगा इसमें कितनी ताकत है कितनी नहीं है, तो हमें इसको रोकना है, ठीक है। अब मान लो कि आप ये पंगे तो सबने किए होंगे, ऐसे पंगे किए होंगे, किस तरह से देखो, ये देखो, ये पंगे ले रहा है, देखो। अब इसमें फैन रोकने की ताकत थी, आप मत करना ऐसा यार कभी, ठीक है, ये दिखाने के लिए कई बार करते भी हैं। कई लोग क्या कर देते हैं कि हमारा ये वाला हिस्सा जो होता है ना, उसके ऊपर हाथ ऐसे रख देते हैं और इसको रोक लेते हैं, फैन को रोकते हैं ना, कईयों को ऐसे देखा, आप मत पंगे लेना, ठीक है, इसने रोक दिया। अब मतलब क्या है, जितनी फैन में पावर थी उससे ज़्यादा इसके पास थी, तभी इसने रोक लिया, तभी इसने रोक लिया। अब हम ऐसा डायनामोमीटर तैयार करें कि शाफ्ट को रोक दे, शाफ्ट को ब्रेक लगा दे। तो शाफ्ट को ब्रेक लगा दे कुछ इस तरह से कि हमारे पास इंजन है, इंजन में जो शाफ्ट रोटेट कर रही है आगे आ रही है, आगे हम एक फ्लाई व्हील जोड़ते हैं और उसके ऊपर एक रस्सी लगा देते हैं।
एक रस्सी लगाते हैं और उसके ऊपर यहाँ पे देखिए स्प्रिंग हम एक देखते हैं कि इसके ऊपर फोर्स कितना है। जैसे हम दूध लेते हैं ना तो हमारे पास एक स्प्रिंग वाला वेट करने वाला होता है, स्प्रिंग वाला, तो वो यहाँ पे स्प्रिंग वाला लगा देंगे और इसको ऊपर से टाइट करेंगे, टाइट करते रहेंगे, टाइट करते रहेंगे, जब तक ये देखो रोटेट कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, जब ये टाइट होता जाएगा, होता जाएगा, रस्सी खिंच जाएगी। जैसे हमने फैन को रोका है, ये रस्सी खिंचती जाएगी, खिंचती जाएगी, जोर से इसको पकड़ लेगा और ब्रेक लगा देगा। अब जितनी इसने फोर्स यहाँ पे लगा दी उससे हमें पता चलेगा, अच्छा इतनी फोर्स लगी इसको रोकने में, इतनी ताकत इसकी लगी रोकने में, तो उसके अकॉर्डिंगली हम पावर पता कर लेंगे कि इसके अंदर पावर कितनी है। तो उसके ऑपोजिट ये है अकड़ दिखाने वाला, मेरे में बहुत पावर है, ये कहता आजा देखते कितनी पावर है, तो यहाँ से स्प्रिंग स्केल से हमें पता चल जाएगा कि इसके अंदर पावर कितनी है। ठीक है, समझ रहे हैं। तो हमारे पास देखो डायनामोमीटर क्या कहेंगे हम, dynamometer of rope brake is an equipment to measure the brake power produced by the rotating shaft. तो ब्रेक पावर कितनी प्रोड्यूस कर रहा है उसको पता करने के लिए हम डायनामोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। और ये लैब में आपने इस तरह से देखा होगा, लैब में पड़ा होता है इस तरह से और कभी भी चलाया नहीं जाता, बहुत ही कम कॉलेज है। आप अगर आपने ये एक्सपेरिमेंट किया तो आप खुशकिस्मत हो, नहीं तो ये ऐसे ही पड़ा रह जाता है। ठीक है, तो इस केस में क्या किया हुआ rope Brake Dynamometer, इस केस में क्या हुआ है कि हमारे पास ये मोटर है, मोटर की हमने शाफ्ट की शाफ्ट की पावर देखनी है। अब शाफ्ट तो पतली सी होती है ना, छोटी होती है, तो उसके ऊपर रस्सी लगाना बड़ा मुश्किल है, इसलिए ये पुली लगा देते हैं इसके ऊपर, फ्लाई व्हील कह लीजिए, पुली कह लीजिए, इसके ऊपर लगा देते हैं। उसके ऊपर हम देखिए ये बेल्ट लगा दें, ये हम रस्सी लगा दें, तो कुछ ऐसा लगा के हम इसके ऊपर लगाते हैं। अब इधर भी हमने हमने एक स्प्रिंग स्केल यूज़ कर लिया, इधर भी, तो दोनों तरफ से, एक तरफ से फिक्स रख लो, एक तरफ से हम मूव कर सकते हैं इसको। ये नट होता है ना जो, हम मूव कर सकते हैं इसको, जैसे जैसे मूव करते रहते हैं ये टाइट होती रहती है बेल्ट, जैसे जैसे टाइट होती जाएगी तो यहाँ पे फोर्स दिखनी शुरू हो जाएगी, कितनी फोर्स हम लगा रहे हैं इसको रोकने के लिए। और जैसे ही ये रोक देता है इसको, ठीक है, जैसे ही रोक देता है वहीं हम रीडिंग नोट करके छोड़ देते हैं, दोबारा इसको ढीला छोड़ देते हैं। तो ये इस तरह से हमारे पास होता है। ये दो दो लाख की मशीनें होती हैं, अब लगाते नहीं हैं पैसे, है ना, डेढ़ डेढ़ लाख दो दो लाख तो लोग लगाते नहीं है, छोड़े यार क्या करना है इसका खर्चा। तो सस्ते भी मिलते हैं, ठीक है, आप सर्च करोगे तो आपको पता लग जाएगा। तो नॉर्मली इस तरह से आपको दिखे। और भी इसके टाइप्स आते हैं अलग अलग, किस तरह से है हमारे पास, इस तरह का भी आता है, ठीक है, इस तरह का भी आपने देखा होगा rope Brake Dynamometer. इसमें भी कॉन्सेप्ट वही है, कॉन्सेप्ट वही है कि मोटर है, मोटर की शाफ्ट के ऊपर पुली लगाई, पुली के ऊपर रस्सी लगाई, रस्सी के ऊपर ये स्प्रिंग स्केल लगा दिया। अब यहाँ पे जो लगाया दूसरी साइड, दूसरी साइड यहाँ पे वेट लगा दिया।
वेट लगा दिया। तो अलग-अलग हमारे पास कॉन्सेप्ट है, कहीं हम वेट लगा लेते हैं, कहीं पे हम दो स्प्रिंग्स के यूज़ कर लेते हैं, वो अपनी मर्जी है, वो अकॉर्डिंग टू। अब ये थोड़ा सेटअप बड़ा सा लग रहा है, इसमें खर्चा जाता ज़्यादा आता होगा, तो उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, पैसों के अकॉर्डिंग है सब कुछ। अब हमारे पास देखिए rope Brake Dynamometer एस इस तरह से आपको दिखेगा, इस तरह से दिखेगा कि हमारे पास यहाँ पे स्प्रिंग स्केल है, यहाँ पे हमारे पास वेट है। ओके, ये सिंपल सा है। अब इसमें हमारे पास केस में क्या होगा कि हमने पता करना है ब्रेक हॉर्स पावर। आती है फॉर्मूलाज की कि फॉर्मूला किस तरह से इस्तेमाल करना है। अब हमें एक चीज़ बात समझनी पड़ेगी कि इसमें करना क्या है। हमने इसमें पावर पता करनी है। पावर पता करना क्या होता है कि वर्क डन कितने टाइम में हो रहा है, यही होता है ना, कितने टाइम में हम वर्क डन कर रहे हैं। अब मेरे पास देखिए फोर्स, इसमें पहली बात हमने फोर्स की समझनी है। फोर्स कौन लगा रहा है, फोर्स लगा रही है, ठीक है, फोर्स लगा रही है। तो हमारे पास फॉर्मूला किस तरह से बनेगा, फॉर्मूला हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगा कि brake power of the engine, वो क्या है, brake power work done per minute. तो एक मिनट में कितना टाइम काम कर रहे हैं, work done per minute divide by sixty आ जाएगा, ठीक है। तो वो वाट में निकालने के लिए, वाट में निकालने के लिए डिवाइड बाय सिक्सटी के लिए पर सेकंड निकालने के लिए। तो मैं यहाँ पे भी आपको समझाता हूँ ब्रेक पावर क्या है। ब्रेक पावर क्या है हमारे पास, हमारे पास है work done per minute, work done per minute, work done per minute है, लेकिन हमने 60 से डिवाइड कर लिया, इसी वो क्या सेकंड में बन गया, इसलिए वो वाट में आ जाएगा, वाट में आ जाएगा। हमारे पास वर्क डन क्या है, देखिए वर्क डन है हमारे पास कि फोर्स कितना लग रहा है, फोर्स कितना लग रहा है, ठीक है। वर्क डन क्या है हमारे पास, फोर्स कितना लग रहा है, जैसे हम निकालते हैं ना फॉर्मूलाज, तो इसमें हमारे पास क्या निकलेगा। आपने ये फॉर्मूला बड़ा इजी से आपने सुना होगा हर, हर जगह पे, पाई डी एन बाई सिक्सटी ये सुना हुआ है, ये फॉर्मूला सुना हुआ है। तो हमारे पास क्या है कि वर्क डन हमारे पास आ गया डब्ल्यू माइनस एस, ये वर्क डन आ जाएगा, और पाई डी, डी क्या है हमारे पास पुली का डायमीटर, और प्लस छोटा डी हम लिख देंगे कि हमारे पास रोप का डायमीटर, और साथ में एन बाई सिक्सटी ये कर देंगे। सिक्सटी हमारे पास ऑलरेडी था ना, तो सिक्सटी हमारे पास ऑलरेडी है, तो pi D N by sixty, pi D N by sixty. ये अब पाई डी एन क्या चीज़ है, अब कई बच्चों को ये लगता हो कि पाई डी एन क्या चीज़ है। अगर इस चीज़ को समझना, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ इस चीज़ को कि pi D N by sixty क्या है। देखिए हमारे पास क्या होता है कि ये देखो, ये हमारे पास ये रहा। अब हमारे पास इसका हमने निकालना होता है वर्क डन। देखो वर्क डन, वर्क डन क्या होता है हमारे पास, force into distance, displacement, displacement. अब देखिए फोर्स, फोर्स तो हम निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं कि हमने यहाँ पे वेट कितना डाला और ये स्प्रिंग बैलेंस का, क्योंकि आपस में ऑपोजिट है ना, तो W minus S तो हमने फोर्स निकाल दिया, तो W minus S हमने फोर्स कर दिया, ये चीज आ गई, इजी समझ आ गया। डिस्प्लेसमेंट क्या चीज है, डिस्प्लेसमेंट देखिए हमने एक राउंड जब लगाते हैं ना किसी सर्कल में, एक राउंड, पेरीमीटर क्या होता है इसका, उसका होता है two pi R, two pi R, लेकिन आर इंटू टू क्या आएगा, डी हो जाएगा, तो पाई डी बन जाएगा, पाई डी बन गया। लेकिन कितने आरपीएम वो रोटेट कर गया, क्योंकि रोकते रोकते टाइम लग जाएगा, तो वो एन से मल्टीप्लाई करें, इसलिए पाई डी एन आ जाता है।
तो ये पाई डी एन यहाँ से आया, ऐसे नहीं आ गया कहीं भी कुछ भी लगा दो। तो ये फोर्स क्या है, डब्ल्यू माइनस एस, और डिस्प्लेसमेंट क्या है, pi D N by sixty, ये हम कर देंगे, सिंपल है। तो इस तरह से ये फॉर्मूले बनते हैं, ऐसे नहीं है कुछ भी बना देंगे हम फॉर्मूला। तो हमारे पास ये कई बार क्या कर देते हैं, ये छोटा डी जो है ना रोप का डायमीटर, इसको निग्लेक्ट कर देते हैं। क्यों निग्लेक्ट कर देते हैं, रोप का डायमीटर बहुत छोटा है इसलिए हम उसको निग्लेक्ट कर सकते हैं। तो ये डी यहाँ से गायब हो जाएगा, W minus S pi D N by sixty, इस तरह से आप कर सकते हो। तो इस तरह से किसी भी शाफ्ट की ब्रेक पावर आप निकाल सकते हो। हमें लगता है ना कि ये कैसे निकाल सकते हैं, ये कैसे हो सकता है, ये फॉर्मूला की हेल्प से इस तरह से निकल सकता है। किसी भी शाफ्ट का पावर निकालना है तो हमें इस तरह से टेस्टिंग करनी होती है। लेकिन क्या करें, अभी वही फिर से वो बात आती, कॉलेज में पढ़े पढ़े जंग लग जाती है चीज़ों को, लेकिन कोई नहीं करवाता, ठीक है। कईयों को ये प्रॉब्लम आती है कि खुद को नहीं आता, तो ये सबसे बड़ी दिक्कत आ जाती है। इसमें हमारे पास देखिए अलग अलग जो मैंने आपको दिखाया था ना, ये ये देखो इसमें इसमें भी हमारे पास क्या है, इसमें जो रीडिंग है, इसमें जो रीडिंग है, दोनों माइनस कर देते हैं आपस में। तो जैसे W माइनस एस किया ना, इसी में हमने इसका रीडिंग और इसका रीडिंग आपस में माइनस कर देते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि ये फोर्स इधर, ये फोर्स इधर, तो दोनों आपस में हमारे पास W, जैसे W माइनस एस किया वैसे ही इसमें कर देते हैं। तो हमारे पास इस तरह से आप किसी भी एक्सपेरिमेंट को कर सकते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन, क्या आपने कभी कॉलेज में ये एक्सपेरिमेंट किया है या नहीं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने ये एक्सपेरिमेंट कभी किया था या नहीं, अगर किया था तो समझ आया था या नहीं, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखते हैं कितनी कॉलेज में ये होता है। तो आप अपने कॉलेज का नाम लिखें और साथ में बताएं कि आपने ये एक्सपेरिमेंट किया है या नहीं। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी। मैंने और भी इस पे डायनामोमीटर पे वीडियो बनाऊंगा, बहुत सारे अलग अलग डायनामोमीटर होते हैं, तो ये जो ऑब्जेक्टिव टाइप है उसमें भी आपको हेल्प करेगा। तो एक और मैंने जो वेबसाइट बनाई है, आप प्लीज़ मेरी वेबसाइट विजिट कीजिए, मैं नीचे लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर सकते हैं और मॉक टेस्ट दे सकते हैं। और शेयर करना ना भूलें, ठीक है, शेयर जरूर करा करें मेरी वीडियो को, इससे आप मेरी हेल्प कर सकते हैं, गुरु दक्षिणा दे सकते हैं। Thank you, thank you so much. Next video में फिर से मिलेंगे।